बच्चों, आज हम जिस विषय का अध्ययन करने जा रहे हैं यह है महाद्वीप एवं महासागर। महाद्वीप और महासागर ये शब्द पृथ्वी से संबंधित है। पृथ्वी के ऊपर में दो ही प्रकार की स्थलाकृति पाई जाती है, एक महाद्वीप और दूसरा महासागर। बच्चों, हमने अभी पृथ्वी के आंतरिक संरचना के बारे में जानकारी हासिल की थी, लेकिन अब हमें यह जानना आवश्यक है कि पृथ्वी के बाहर में जो महाद्वीप और महासागर हैं उनका वितरण कैसा है। क्या प्रारंभ से ही महाद्वीप और महासागर जैसे वर्तमान में है वैसे ही रहे हैं अथवा उनमें समयानुसार परिवर्तन आया है। परिवर्तन का तात्पर्य, क्या महाद्वीप पहले जैसे थे वैसे ही है, अन्यथा ये अपने स्थान से सरके हुए हैं, अलग-अलग जगह पर इनका खिसकाव हुआ है और धीरे-धीरे ये वर्तमान स्वरूप में आए हैं। इस संबंध में हम आज अध्ययन करेंगे। बच्चों, अध्ययन का यह विषय हमारे सामने में क्यों आया? क्योंकि जैसा हम देखते हैं, यदि हम अंध महासागर, अटलांटिक महासागर को बहुत ध्यान से यदि देखते हैं तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि अटलांटिक महासागर के जो दोनों तट है, पूर्वी और पश्चिमी तट, जहाँ पर आप दक्षिण में देखते हैं कि अफ्रीका और दक्षिण अमेरिका, ये दोनों महाद्वीपों की संरचना में इतनी साम्यता है कि यदि हम इसे जोड़ना चाहें तो जोड़ सकते हैं। उत्तरी अटलांटिक का भी ये जो उत्तर अमेरिका और यूरोप का जो तट है, इसे भी यदि जोड़ा जाए तो इसमें काफ़ी साम्यता देखने को मिलती है। और इसीलिए इस प्रकार का जो अध्ययन है ये बहुत ही महत्वपूर्ण हुआ है। इस संबंध में सबसे पहले ध्यान आकर्षित किया सन पंद्रह सौ छियानवे में एक डच मानचित्रकार थे अब्राहम आर्टिलियस। इन्होंने इस मानचित्र को देख करके सबसे पहले यह संभावना व्यक्त की कि संभवतया पहले ये दोनों ही क्षेत्र आपस में जुड़े होंगे। और इसके बाद एंटोनिया पेलेरिगन नामक एक मानचित्रकार थे, इन्होंने तीनों महाद्वीप को, यूरोप, अफ्रीका और अमेरिका, इन तीनों को इकट्ठा करके मानचित्र बनाया। तो इस प्रकार से इनके जो मानचित्र निर्माण की प्रक्रिया है, इस प्रक्रिया पर सबसे पहले एक विद्वान आए, मौसमविद रहे हैं, ये है अल्फ्रेड वेगनर। अल्फ्रेड वेगनर ने सन 1912 में एक सिद्धांत प्रस्तुत किया है और इनका सिद्धांत जो है यह महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत या महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत इसे कहते हैं, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी। तात्पर्य यह कि महाद्वीप प्रवाहित हो रहे हैं। इस संबंध में वेगनर महोदय ने जो सिद्धांत रखा है, इन्होंने इसके पूर्व का जो अध्ययन किया और उस अध्ययन के दौरान बताया कि अटलांटिक महासागर में ये जो क्षेत्र मिलजुल रहे हैं, न केवल क्षेत्रों का मिलन हो रहा है, बल्कि यहाँ पर पाई जाने वाली जलवायु संबंधी साम्यताएं, यहाँ पर पाए जाने वाली भूवैज्ञानिक साम्यताएं, यहाँ पाए जाने वाले पशु पक्षियों के जो अंश है, फॉसिल्स जो हैं, ये सभी लगभग समान है। और इसी आधार पर वेगनर महोदय ने एक सिद्धांत प्रस्तुत किया और इसे महाद्वीपीय विस्थापन या महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत के नाम से संबोधित किया है। वेगनर महोदय ने बताया कि प्रारंभ में जब पृथ्वी की उत्पत्ति हुई थी और उसके कुछ दिनों के बाद हम यदि पृथ्वी का अध्ययन करते हैं तो हमारा जो समय जहाँ तक हमारे वैज्ञानिक अध्ययन में पहुँच चुके हैं, लगभग आज से 60 करोड़ वर्ष पूर्व, जिन्हें हम पुराजीवी महाकल्प कहते हैं। इस समय में पुराजीवी महाकल्प का जो प्रारंभिक समय था, इस समय पृथ्वी के दो भाग हुआ करते थे। ये भी दो भाग महाद्वीप और महासागर ही थे, जिसको इन्होंने पेंजिया और पैंथालासा के नाम से संबोधित किया है। पेंजिया क्या है? पेंजिया का तात्पर्य यहाँ पर महाद्वीप से है और इन्होंने इसका तात्पर्य संपूर्ण पृथ्वी बताया था। जो धरातलीय क्षेत्र है इसे पेंजिया कहा। दूसरा जो शब्द है पेंथालासा। पेंथालासा का तात्पर्य है जल ही जल, अर्थात उस समय जो महासागर था यह पेंथालासा के नाम से जाना जाता था। संपूर्ण पेंजिया और पेंथालासा ये दो ही, पूरा पेंजिया जुड़ा हुआ था और पेंथालासा भी एक ही था। तो यह दो जो स्वरूप, जो स्थलाकृति है, यह पृथ्वी में प्रारंभ से ही देखी गई है। क्या पेंजिया एक था तो क्या वह टूटा, क्या टूट कर के अलग हुआ, आदि आदि अनेक प्रश्न हमारे सामने में आते हैं और इन प्रश्नों के समाधान के लिए वेगनर महोदय का यह जो सिद्धांत है, यह सिद्धांत बहुत महत्वपूर्ण है। वेगनर महोदय के इस सिद्धांत में उन्होंने अपने सिद्धांत को मान्यता देने के लिए, उसको प्रमाणित करने के लिए बहुत से एविडेंस, बहुत से प्रमाण प्रस्तुत किए हैं। इनके जो विभिन्न प्रमाण हैं, इन प्रमाणों में सबसे पहले जैसे अभी मैंने बताया कि तटरेखा में साम्यताएं हैं। अटलांटिक महासागर के जो दोनों तट है, इन तटों में काफ़ी साम्यता है और इस संबंध में सन उन्नीस सौ चौंसठ में, यानी वेगनर के सिद्धांत के बाद सन उन्नीस सौ चौंसठ में बुलार्ड महोदय ने अटलांटिक तटों को जोड़ करके मानचित्र बनाने का प्रयास किया था। इन्होंने बताया कि यदि हम इस तट, तटों को जोड़ दें तो ये तट आपस में काफ़ी मिल जाते हैं। जहाँ पर अफ्रीका का पठार और ब्राज़ील का पठार है, इसमें एक जैसे मिलने की स्थिति देखी गई है। उत्तर अमेरिका में भी इस प्रकार की जो परिस्थितियाँ हैं वह महसूस की गई है। तो इस आधार पर इन्होंने इस सिद्धांत को बताया। दूसरा जो महत्वपूर्ण क्षेत्र है ये है चट्टानों की आयु। चट्टानों की आयु का अंदाज हम कैसे लगाते हैं? बच्चों, आप जानते हैं कि धरातल चट्टानों से ही बना है।
तो ये धरातल का अध्ययन जैसा अभी मैंने बताया कि पैलियोजोइक एरा आज से लगभग 60 करोड़ वर्ष पूर्व पुराजीवी महाकल्प तक हम पहुँच पाए हैं अध्ययन की दृष्टि से। और उस समय जो चट्टानों की आयु है, तो चट्टानों की आयु तो जो रेडियोमेट्रिक डेटिंग की जाती है, इसके आधार पर चट्टानें लगभग 200 करोड़ वर्ष की होगी ऐसा माना जा सकता है। और इन चट्टानों की जो क्षेत्रीय परिस्थिति है उसमें जो ब्राज़ील और जो पश्चिमी अफ्रीका की चट्टानें हैं, इन चट्टानों में जुरैसिक युग के निक्षेप के प्रमाण मिलते हैं। यहाँ पर जुरैसिक काल में एक जैसे निक्षेप हुए थे जो आज तटों में देखने को मिलते हैं, लेकिन यह जुरैसिक काल की बात हम कर रहे हैं। जुरैसिक मतलब मध्यजीवी महाकल्प। इस समय तो पहले यहाँ पर जुरैसिक काल में तटों में निक्षेप हुए, जबकि प्रारंभ में यहाँ पर तट नहीं थे। यदि तट होते तो निक्षेप और भी पहले का होता। तो इस प्रकार से चट्टानों की आयु के माध्यम से इसकी गणना की गई। अगला जो है टिलाइट। टिलाइट क्या होता है? हिमानी निक्षेप से निर्मित जो अवसाद होते हैं इन्हें हम टिलाइट कहते हैं। गोंडवाना श्रेणी की जो श्रेणी है, इस श्रेणी के तलछटों के प्रतिरूप हमें अफ्रीका, फॉकलैंड, मेडागास्कर, ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका इन क्षेत्रों में भी देखने को मिले हैं। तो इसी प्रकार से जो प्लेसर निक्षेप है, प्लेसर मतलब जो सोना जहाँ जमा होता है, तो ऐसे सोना गोल्ड इसके जो शिराएं होती है सोने के निक्षेप की, ये ब्राज़ील और घाना में पाई जाती है। तो यह भी बहुत प्राचीन नहीं है। इसी प्रकार से विभिन्न क्षेत्रों में जो जीवाश्मों का वितरण है, जीवाश्मों का वितरण का तात्पर्य है पौधे और जो विभिन्न प्रकार के जीव जंतुओं में साम्यताएं ये इन तटों में देखने को मिलती है। लैमूर नामक एक जीव है जो भारत में, मेडागास्कर में और अफ्रीका के क्षेत्र में इस जीव के अवशेष देखने को मिले हैं। उसी प्रकार से जो उथले समुद्र है, उन उथले समुद्रों में भी पाए जाने वाले जीव, जिसमें मेसोसॉरस दक्षिण अफ्रीका और ब्राज़ील में पाए जाते हैं। तो ये जो जीव है, ये दोनों तटों में इनकी आयु, इनके जो जीवों के जो अवशेष है, इनकी आयु में साम्यता इन दोनों तटों में देखने को मिलती है। लेकिन आज हम देखते हैं कि इन दोनों तटों के बीच में लगभग 4800 किलोमीटर का अंतर आ गया है। तो ये एक ही प्रकार के जीव यहाँ पर कैसे पाए जा सकते हैं? तो यह भी इस बात को सूचित करता है कि पहले ये महाद्वीप जुड़े हुए थे। इसी प्रकार से अपलेशियन पर्वत जो है, इसका विस्तार यूएसए में है और यह न्यू फाउंडलैंड तक जाकर के सागर में विलुप्त हो गया है। लेकिन इसके आगे ग्रेट ब्रिटेन और आयरलैंड तक इसी समय के यानी अपलेशियन जैसी ही संरचना वाले पर्वत वहाँ पर भी पाए जा रहे हैं। तो यह भी इस बात को इंगित करते कि पहले ये पर्वत जुड़े हुए थे और बाद में अलग हो गए हैं। कुछ प्रमाण पूरा जलवायुविक काल के रहे हैं और जैसे कोयले के भंडार, कोयले के भंडार उत्तरी अमेरिका, यूरोप और चीन में पाए जाते हैं। बच्चों, कोयले कहाँ पर, कोयले के भंडार कहाँ पर हो सकते हैं? जहाँ पर जलवायु उष्णार्द्र हो, बहुत अधिक वनस्पति का विकास हुआ हो और इतनी वनस्पति के कारण ये वनस्पति जब कालांतर में दब गई होगी तो ये धीरे-धीरे अत्यधिक दबाव और तापमान के कारण ये वनस्पति कोयले के रूप में परिणित हो गई। और यह जो कोयला बना है, यह माना जाता है कि कार्बनीफरस युग में कोयला बना हुआ था। तो पर्मियन और कार्बनीफरस युग यानी लगभग आज से 24 से 36 करोड़ वर्ष पूर्व की जो स्थिति है, यहाँ पर कोयले के जमाव देखने को मिल रहे हैं। निश्चित ही उस समय यह क्षेत्र विषुवत रेखा के पास रहा होगा, ऐसा वेगनर का मत रहा है। इसी प्रकार से वेगनर के अनुसार ध्रुवों की स्थिति में भी निरंतर परिवर्तन हुआ है। ये ध्रुव कैसे परिवर्तित हुए हैं? ये जो पोलर वेंडरिंग के जो आंकड़े हैं, वो आंकड़े इस बात का संकेत देते हैं कि पुराजीवी महाकल्प में पेंजिया का अस्तित्व था और उसके बाद पेंजिया का विखंडन हुआ है। ध्रुवों की बात, जैसे ध्रुवों की स्थिति में परिवर्तन होता है, हमने अभी ये बताया। बच्चों, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ध्रुव कैसे कैसे परिवर्तित हुए हैं। ऐसा बताया जाता है कि सिलूरियन युग में जो उत्तरी ध्रुव था, वह चौदह अंश उत्तरी अक्षांश और 124 अंश पश्चिमी देशांतर पर स्थित था। वर्तमान जो स्थिति है, जिसमें 14 अंश उत्तरी अक्षांश और 125 अंश 124 अंश पश्चिमी देशांतर जो वर्तमान स्थिति यहाँ पर पहले सिलूरियन युग में उत्तरी ध्रुव स्थित था। यह उत्तरी ध्रुव सरक करके कार्बनीफेरस युग में इसकी स्थिति 16 अंश उत्तरी अक्षांश और एक अंश पश्चिमी देशांतर पर आ गई, अर्थात ध्रुव सरक गए। इसी प्रकार से ट्रियासिक से टर्शरी युग में आते आते ध्रुव जो है, ये लगभग इक्यावन अंश उत्तरी अक्षांश और एक सौ तिरपन अंश पश्चिमी देशांतर पर स्थित था। तो ध्रुवों की जो दूरी है, ये निरंतर बदलती जा रही है और इसी प्रकार से जो उत्तरी ध्रुव की मैंने स्थिति बताई, इसके विपरीत दक्षिण ध्रुव स्थित रहे होंगे। और इसी प्रकार से जब उत्तरी और दक्षिणी ध्रुवों के क्षेत्र में जो निरंतर परिवर्तन देखे गए हैं तो उसी के अनुसार भूमध्य रेखा में भी परिवर्तन आए हैं। बच्चों, भूमध्य रेखा मतलब दोनों ध्रुवों के बीच जो धरातल को दो भागों में बांट रही है, यह भूमध्य रेखा है। तो कार्बनीफेरस युग में जो भूमध्य रेखा थी, वर्तमान में जो हर्सीनियन पर्वत श्रेणी है, उसके पास में यह भूमध्य रेखा थी। अर्थात ये जो भूमध्य रेखा है, लारेशिया के क्षेत्र में यूरोप और उत्तर अमेरिका का जो क्षेत्र है, एशिया का जो क्षेत्र है, इस क्षेत्र से होकर के भूमध्य रेखा जा रही थी और वहाँ पर उस समय उष्णकटिबंधीय जलवायु थी। और यही जो प्रमाण मैंने बताए हैं, पूरा जलवायु प्रमाण यानी कोयले के भंडार के, ये इस बात के की ओर इशारा करते हैं कि भूमध्य रेखा का स्वरूप पहले की तुलना में निरंतर बदलता जा रहा है। इसी प्रकार से यदि हम और भी ध्यान से देखें तो जो उत्तरी भाग में लारेशिया शील्ड है, लारेशिया का जो क्षेत्र है जिसमें कैनेडियन शील्ड आता है, बाल्टिक शील्ड आता है और साइबेरियन शील्ड आता है, यह सब लारेशिया में आता था। बच्चों, पेंजिया के जो दो टुकड़े हुए थे, उत्तरी भाग लारेशिया और दक्षिणी भाग गोंडवाना लैंड के नाम से जाना जाता था। लारेशिया के अंतर्गत कैनेडियन शील्ड, साइबेरियन शील्ड और बाल्टिक शील्ड आते हैं। इसी प्रकार से जो उत्तरी अटलांटिक महासागर है और उत्तर ध्रुव के पास का जो उत्तरी सागर है, आर्कटिक सागर हम इसको कहते हैं, ये चारों तरफ से स्थल खंड से पूरी तरीके से घिरा हुआ है। जबकि जो गोंडवाना लैंड का क्षेत्र है जिसके अंतर्गत दक्षिणी अमेरिका, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका के खंड आते हैं, ये प्राचीन खंड है और इन खंडों का विस्तार हुआ है और इसी के अंतर्गत जो ब्राज़ील का पठार, अफ्रीका का पठार, अरब का पठार, भारत में प्रायद्वीपीय पठार, ये इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया का पठार, ये सभी टूट करके अलग हुए हैं और इनके अलग होने से दक्षिणी अटलांटिक महासागर और हिंद महासागर की रचना हुई है। तो यह भी इस बात का संकेत देते हैं कि धरातल का प्रवाह हुआ है और प्रवाह संबंधी जो क्रियाएं हैं वो निरंतर जारी रही थी। इसके अलावा कुछ और प्रमाण हैं, जैसे हम देखते हैं कि प्रत्येक महाद्वीप का आकार लगभग त्रिभुजाकार है। ये जो त्रिभुजाकार आकृति है यह भी इसी बात की सूचना देती है कि पेंजिया टूट कर के अलग हुआ है और महाद्वीप लगभग त्रिभुजाकार आकृति में बनते चले गए हैं। और इसके विपरीत प्रशांत महासागर और हिंद महासागर को देखें तो यह भी त्रिभुजाकार है, लेकिन महाद्वीप का जो त्रिभुजाकार आकृति इसमें आधार उत्तर की ओर और शीर्ष दक्षिण की ओर है, जबकि महासागरों में आधार दक्षिण की ओर, शीर्ष उत्तर की ओर देखने को मिलता है।
पहले पूरा पेंथलासा एक था, लेकिन वर्तमान में प्रशांत महासागर पृथ्वी के लगभग एक तिहाई हिस्सा 33 प्रतिशत भाग में प्रशांत महासागर का विस्तार है। इसी प्रकार से पर्वत श्रेणियों का जो निर्माण या विकास हुआ है, ये सभी पर्वत महाद्वीपों के किनारे या मध्यवर्ती भागों में ही देखने को मिल रहे हैं। तो ये जो प्रमाण है, ये बहुत महत्वपूर्ण है और इन्हीं प्रमाणों को ध्यान में रखते हुए वेगनर महोदय ने इस सिद्धांत को प्रस्तुत किया है। वेगनर महोदय ने बताया कि महाद्वीपों का जो प्रवाह हुआ है, ये प्रवाह संबंधी बल कहाँ से प्राप्त होते हैं? तो वेगनर के अनुसार ये जो प्रवाह संबंधी बल है, इसमें दो प्रकार के बलों को इन्होंने महत्वपूर्ण बताया। एक है पोलर फ्लीइंग फोर्स, ध्रुवीय फ्लीइंग फोर्स हम इसको कहते हैं। ये जो बल है, पृथ्वी की जो घूर्णन क्रिया है, इस क्रिया से प्रत्यक्ष संबंधित है। जब पृथ्वी अपनी कीली पर घूम रही है, अपनी कीली पर निरंतर घूमने के कारण जो भूमध्य रेखा यानी मध्यवर्ती क्षेत्र है, यहाँ पर उभार आता है और इस उभार के आने से इस क्षेत्र में गुरुत्वाकर्षण की जो शक्ति है, यह ज़्यादा प्रबल हो जाती है और उसके फलस्वरूप जो महाद्वीप है, यह जो है भूमध्य रेखा की ओर यानी उत्तर की ओर सरकने लगे थे। ये एक बल जिसको पोलर फीइंग बल के नाम से जाना गया है और दूसरा जो बल है यह है ज्वारीय बल। ज्वारीय बल क्या है? ये चंद्रमा और सूर्य की सम्मिलित आकर्षण शक्ति से उत्पन्न बल है। बच्चों, आप जानते हैं कि चंद्रमा की उत्पत्ति पृथ्वी से हुई है, इसलिए हम चंद्रमा को पृथ्वी का उपग्रह कहते हैं। और जब चंद्रमा पृथ्वी से अलग हुआ होगा तो वह पहले पास होगा और धीरे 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 दूर चला गया है। जब वह पृथ्वी के पास में रहा होगा, यानी करोड़ों वर्ष इसे भी हो गए हैं, तो उस समय यह बल, चंद्रमा अधिक पास था तो यह बल सूर्य के साथ मिल करके जो ज्वारी बल है ये अधिक प्रभावशाली था और यह महाद्वीपों के विस्थापन के लिए पर्याप्त रहा है।
ऐसा वेगनर का मत है। लेकिन वर्तमान वैज्ञानिक इन दोनों ही बलों को अपर्याप्त मानते हैं महाद्वीपों के प्रवाह के लिए। इसके बाद सन 1930 में एक भौतिकविद रहे हैं, भौतिक शास्त्र के ज्ञाता आर्थर होम्स। इन्होंने एक सिद्धांत प्रस्तुत किया और इनका सिद्धांत कहलाता है संवहन तरंग का सिद्धांत। संवहन तरंगे क्या होती है? धरातल के नीचे अत्यधिक ताप है और अत्यधिक दबाव है। अत्यधिक दबाव के कारण और ताप में भिन्नता है, कुछ नीचे में तापमान कम है और जैसे जैसे हम गहराई की ओर जाते हैं तापमान बढ़ता जाता है। हमने पृथ्वी की आंतरिक संरचना में इसका अध्ययन किया हुआ है। इस क्षेत्र में रेडियो सक्रिय पदार्थों पदार्थों की भी अधिकता है और रेडियो सक्रिय पदार्थों के प्रभाव के कारण भीतर में दबाव अधिक है, अधिक दबाव से चट्टानों में टूट-फूट हो रही है और उसके फलस्वरूप रेडियो सक्रिय पदार्थ जो है वो निरंतर विकसित होते रहते हैं। और जब ये पदार्थ निरंतर विकसित होते हैं तो ये पदार्थ जो है नीचे में एक ऐसा क्षेत्र है, अत्यधिक ताप और दाब के कारण 100 किलोमीटर की गहराई पर एक ऐसा क्षेत्र है जिसको दुर्बलता मंडल कहा गया है, एस्थेनोस्फीयर। यहाँ पर चट्टान अत्यधिक गर्मी के कारण लगभग तरल अवस्था में, गलनांक की स्थिति में आ गई है और तरल अवस्था में आ गई है। ये जो रेडियो सक्रिय पदार्थ है, ये पदार्थों के माध्यम से ये जो तरल चट्टान का जो तरल पदार्थ है ये निरंतर गतिशील है। ये जो निरंतर गति कर रहा है ये केवल उस क्षेत्र में नहीं बल्कि ऊपर में जहाँ-जहाँ पर ये तरंगे प्रवाहित होती है उस क्षेत्र में ये तरंगे भीतर में गतिशील है और इन तरंगों के प्रवाह से महाद्वीप जो है यह भी विभिन्न दिशाओं की ओर प्रवाहित हुए हैं, ऐसा आर्थर होम्स ने बताया है। तो आर्थर होम्स के संवहनिक तरंगों का सिद्धांत जो है इसके अनुसार महाद्वीपों में प्रवाह होता है, यह निश्चित आ, किया जा सकता है।
इसके बाद कुछ और प्रमाण, कुछ और बातें हमारे सामने में आती है, जैसे महासागरी जो अधस्थल है, ओशन फ्लोर हम इसको कहते हैं, ये महासागरी अधस्थल महाद्वीप और महासागर जहाँ से प्रारंभ होता है, तो महासागरीय जो चट्टाने हैं, ये चट्टाने बिल्कुल नई हैं। ये चट्टाने धरातल की चट्टानों से भिन्न हैं। महासागरी चट्टान में कटक जो पाए जा रहे हैं, कटक के दोनों ओर के जो ढाल है, इसमें चट्टानों की आयु में साम्यता देखने को मिलती है। महासागर में पाई जाने वाली चट्टानें जो है, यह नवीन है, इनकी रचना नवीन बताई गई है और इसमें काफ़ी साम्यता देखने को मिलती है। महासागर का जो अधस्थल की बनावट है, इन बनावटों में महाद्वीपीय सीमा, इसके अलावा गहरे महासागरीय बेसिन और महा मध्य महासागरीय कटकों को सम्मिलित किया गया है। महाद्वीपीय सीमा क्या है? किनारे और बेसिन के बीच में जो महाद्वीपीय किनारे है और गहरी महासागरीय बेसिन है, इसके बीच में महाद्वीपीय मग्न तट, महासागरीय मग्न ढाल, कहीं कहीं पर उभार और कहीं पर गहरी खाइयाँ जो आती है, इसको सम्मिलित किया गया है। महाद्वीप और महासागर के वितरण को यदि हम देखें तो महासागरों में खाइयों की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है। ये खाइयाँ काफ़ी गहरी हैं और इन खाइयों में भूकंप या ज्वालामुखी के केंद्र इसे माने जाते हैं। बच्चों, महाद्वीप और महासागर के संबंध में और भी कई रोचक तथ्य जो हैं, इसमें जो महाद्वीप है, इस पर पाई जाने वाली जो चट्टानें हैं, यह लगभग चार करोड़ वर्ष पूर्व की चट्टानें हैं। यानी पेंजिया लगभग चार करोड़ वर्ष पूर्व के विकास की स्थिति उस समय चट्टानें बन गई थी, यह बताता है। जो धरातल का ऊपरी सतह है, भूपर्पटी जिसे हम कहते हैं, अर्थ सरफेस, यह ग्रेनाइट और बेसाल्ट चट्टानों से बना हुआ है।
इसके अलावा धरातल पर चूना पत्थर, बलुआ पत्थर, शेल, कांग्लोमरेट जैसी चट्टानें और सर्वाधिक यहाँ पर रूपांतरित चट्टानें, कायांतरित चट्टानें जो मेटामॉर्फिक रॉक्स है, ये धरातल के ऊपर में पाए जाते हैं। जबकि हम महासागरों को देखें तो महासागर का निर्माण वैसे तो पेंथालासा पूर्व से था, लेकिन कुछ महासागर की हम बात करें तो लगभग यहाँ पर पाई जाने वाली जो चट्टानें हैं, ये चट्टानें लगभग 200 लाख वर्ष पूर्व की मानी जाती है। इन चट्टानों में बेसाल्ट और कहीं-कहीं पर गैब्रो चट्टानें देखी जाती है। इसके अलावा महासागर में क्या पाया जाता है? महा महासागर में कालकेरियस, सिलेशियस, ओज, क्ले, जिसमें लाल क्ले या काली क्ले ये देखने को मिलता है, और फ्लैश, ये चीज़ें महासागरों में देखने को मिलती है। महासागरों में रूपांतरित चट्टानों की स्थिति देखने को नहीं मिलती। तो ये महाद्वीप और महासागर के बीच की जो परिस्थितियाँ हैं जो अलग-अलग है, यह हमें दिखाई देती है। इसके अलावा हम देखते हैं कि महाद्वीपों में अपक्षय, अपरदन, परिवहन और निक्षेपण जैसी क्रियाएँ होती है, जिससे पदार्थ जो है वो टूट फूट करके या तो इनमें समतलीकरण की प्रक्रिया होती है और कुछ पदार्थ महासागरों में जमा होते हैं। जबकि महासागरों में कौन सी क्रियाएँ होती है? महासागर के ऊपरी सतह पर ही कुछ क्रियाएँ संपन्न होती है, जिसमें ज्वार, भाटा, लहरों का निर्माण और जलधाराओं का निर्माण, ये दो अलग-अलग क्रियाएं, महासागरों की क्रियाएँ अलग है, महाद्वीपों की क्रियाएँ अलग है। तो इस प्रकार से महाद्वीप और महासागरों की क्रियाओं में भी अंतर है। इस प्रकार से जो महासागर के नीचे में जो वितलीय मैदान, हम इसको कहते हैं महासागर के तली के मैदान, यह मैदान महासागरी तट और महासागरी कटक के बीच में पाए जाते हैं। इन मैदानों का निर्माण महाद्वीपीय अवसादों के जमाव से होता है।
बच्चों, महासागर में कटक यानी पर्वत नुमा आकृति जो पाई गई है, ये कटक जो है इसे हम मध्य महासागरीय कटक कहते हैं। ये कटक आपस में जुड़े हुए एक पर्वतों की श्रृंखला है और ये सभी के सभी कटक महासागर के भीतर जलमग्न है, धरातल के ऊपर इनका स्वरूप नहीं है। जो रिफ्ट प्रभाजक पठार हम कहते हैं, ये पठार इन कटकों के जो पार्श्व या किनारे हैं उनकी यह विशेषता होती है। महासागरीय द्रोणी, जैसा बताया कि यहाँ भूकंप और ज्वालामुखी ये पर्याप्त सक्रिय है द्रोणी के क्षेत्र में। यदि हम विश्व में भूकंप और ज्वालामुखी की स्थिति को देखें तो महासागरों में जो भूकंप और ज्वालामुखी है ये ऐसे क्षेत्रों में फैले हुए हैं जहाँ पर कि पहले महाद्वीप थे, टूट करके अलग हुए हैं, तो वह क्षेत्र जहाँ से महाद्वीप टूटे हैं यह क्षेत्र कमज़ोर क्षेत्र के अंतर्गत अब सम्मिलित हो गए हैं। बच्चों, आप इस चित्र में देख सकते हैं विश्व के मानचित्र में कि भूकंप और ज्वालामुखी की स्थिति यहाँ पर वर्णित है। एक बात और है बच्चों, जो दक्षिण अमेरिका और अफ्रीका के जो ज्वालामुखी के क्षेत्र हैं इनमें काफ़ी साम्यता है और यह भी यही महाद्वीप के एक होने के प्रमाण या एक होने की जानकारी को प्रस्तुत करता है। तो इस प्रकार से वेगनर महोदय ने ये जो विभिन्न साक्ष्य है इस आधार पर महाद्वीपीय प्रवाह का एक सिद्धांत प्रस्तुत किया था। इन्होंने बताया कि कार्बनीफरस युग में जो महापेंजिया था वह कार्बनीफेरस के पहले पेंजिया पूरा एकत्र था, इकट्ठा था, लेकिन कार्बनीफेरस युग में पेंजिया का विखंडन हुआ है और यह विखंडन पहले दो भागों में हुआ था। जैसा आपको बताया कि उत्तरी भाग लारेशिया कहलाया और दक्षिणी भाग गोंडवाना लैंड कहलाया। लारेशिया और गोंडवाना के बीच में पानी समा गया और इसे टैथीज सागर के रूप में जाना गया।
लगभग जो लारेशिया और गोंडवाना लैंड था, इसके धीरे-धीरे और भी टुकड़े होते चले गए। इन टुकड़ों, इनके टुकड़ों में विभाजित होने और टुकड़ों के प्रवाह, विभिन्न दिशाओं में जो प्रवाह हुए हैं, इसमें लगभग 50 लाख वर्ष लग गए। और यह जो प्रवाह हुआ है यह बहुत धीमी गति से हो रहा था। इनकी जो गति थी यह लगभग 10 सेंटीमीटर प्रति वर्ष की गति से ये टुकड़े विभिन्न दिशाओं में प्रवाहित हो रहे थे। विभिन्न दिशाओं में वेगनर महोदय ने तो बहुत स्पष्ट किया कि ये जो प्रवाह था यह उत्तर की ओर यानी भूमध्य रेखा की ओर था, जो प्लवनशीलता बल या घूर्णन बल का प्रभाव है, और दूसरा जो प्रवाह था ये पश्चिम की ओर हो रहा था, जो आकर्षण शक्ति जो सूर्य और चंद्रमा की है, जिससे ज्वारीय बल उत्पन्न होते हैं, उसके प्रभाव से पश्चिम की ओर कुछ प्रवाह हो रहा था। जुरासिक काल में इसी प्रवाह के दौरान अंध महासागर का निर्माण होता है और इसी काल में जुरासिक काल के ही पीरियड में अंटार्कटिका महाद्वीप, अफ्रीका महाद्वीप, दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप जो वर्तमान में है, भारत प्रायद्वीप और ऑस्ट्रेलिया, इनके प्रवाह से हिंद महासागर का निर्माण होता है। लगभग जैसा मैंने बताया कि कार्बनीफेरस में विखंडन हुआ और लगभग 50 लाख वर्ष इसमें विखंडित होने में लगे थे, कई टुकड़े बटे और धीरे-धीरे ये सरकने लगे थे। इयोसीन युग में जो वर्तमान हम स्वरूप देखते हैं महाद्वीप और महासागरों के वितरण का, यह इयोसीन युग में इस प्रकार का स्वरूप अस्तित्व में आया था। और इस प्रकार से इन्होंने महाद्वीप के प्रवाह की बातों का उल्लेख किया है।